hello friends, सबसे पहले तब का बहुत सवागत है फ्रेंड एक play store मेह common major problem आ रही है वह यह है कि आपके applications डाउन्लोड नहीं हो रही applications больш New all डिखा रहा हूं एक error ला रहा है और error क्यूं आ रहा है इसका reason बताऊंगा और यहर कैसे solve करना है यह भी चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ पहले आप किसी भी application को आप search करते हो मालेजे मैं किसी भी app hider को मालेजे मैं search कर रहा हूँ और इसको मैंने इसको click किया और install में click करता हूँ It seems that another app is blocking access to google play Turn off any apps that might be drawing over मतलब कुछ drawing over the screen and try again So, यह problem क्यों आ रहा है, कैसे solve करना है, कौन से setting करनी है सब कुछ आज की इस वीडियो में आपको सीखने को मिल जाएगा और आपको किसी दूसरे वीडियो को देखने की जुरत नहीं पड़ेगी आप मेरे चैनल पे नए हो, तो आप सबस्क्राइब जरूर कर दीजेगा क्योंकि भी चैनल नहीं है, आपकी सपोर्ट से यांगे बढ़ रहा है So, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ setting option पे जाकर आपको करना क्या है फिर उसके बाद next step कौन से लेने, तीन step लेने आपको ठीक है तो आपको तीन step में आपको समझ में आ जाने वाला है So, फ्रेंड आपको setting option पे आना है setting option पे आकर आपको simply कुछ नहीं करना आपको जाना application, application आप देखिए कहां पे है So, apps के application option पे आप आ जाईए, ठीक है application option पे आ जाना है और यहाँ पे आपको search कर लेना है यहाँ पे search कर ये यहाँ पे search धूर लीजिए, ऐसे करके ठीक है न, तो मैं Google Play Store तो भई हम search कर लेंगे तो हम इतना ज्यादा time नहींगे तो Google Play Store हम यहाँ से search कर लिए है और यहाँ से इसको क्या करना है इसका force stop कर देना, ठीक है force stop कर देना है आपको एक बार और आप permission, permission में आपको एक बार check कर लिए क्या क्या permission है, सब कुछ it's all right, सब कुछ okay है आपको कुछ नहीं, बस check करना एक बार पर आप force stop कर ही देना है, ठीक है न और सब कुछ, यहाँ से allowed होना चाहिए ठीक है अलाओ permission यहाँ पर आप देख लिजएगा permission कभी कभी allowed नहीं रहता, इसलिए problem आती है allow permission भी आप check कर लिजएगा सब आपको बाहर आ जाना है और मैं आपको दिखाने वाला हूँ, अब आपको next step कौन से लेना है, और क्यों यह problem आ रही है major problem बताने वाला हूँ आपको, जिसके बज़ेश से problem आ रही है, ठीक है, तो अब करना क्या है आपको इसका solution अभी अब मैं बता दूँगा अब देखिए, अब एक snap चाहिए, ठीक है न, मैंने इसको क्लिक किया, यह install ही नहीं हो रहा, अब यह problem क्यों आ रही है अब देखिए, place door तो open हो रहा है सब कुछ हो के हो रहा है, बट यह problem अभी भी जा नहीं रही है तो अब आपको करना क्या पता है, आपके background में कोई application ऐसी है जो run कर रही है, उस applications को आपको stop करना है जब आप stop कर दोगे, तो automatic problem solve हो जाएगी तो कौन से applications run हो रहे है, किसकी बज़े सी यह problem फेस करना पढ़ रहा है तो अभी आप इस चीज़ को सीखने वाले हो, आपको करना क्या है, आपको देखना है कौन से applications running में है तो आपको यहाँ पर आ जाना है directly और आपको पता कहाँ चलेगा कि applications run कर रही है यह नहीं कर रही है, तो आपको simply यहाँ setting में, आप यहाँ से background में चाहिए, यहाँ से और आपको समझ में आ रहा होगा कुछ, कि यहाँ पे यह screen recorder है ना, हमने इसको on कर लग का है या on भी नहीं कर रखका है, माली जी आप भी कर दिया है, ठीक है, मैंने इसको off कर तब भी यह problem आएगी, तो आपको क्या करना है, आपको पता है, आपको screen recorder को आपको बंद करना है screen recorder बंद करना है, और यहाँ से, यह देखिए आप, यहाँ से screen recorder को हटाना है, background में जो screen recorder चलना है, इसको stop करके हाँ से हटाना है, और phone को reset करना है, एक बार reset मार के फिर से आपको चलाना है, तो 100% यह काम करने लग जाएगा, आपको करके दिखाता हूँ कि, मैं भी थोड़ा screen recorder बंद करना है, यहाँ से background से हटाना है, और background से हटा के आपको reset करना, phone को, फिर चालू करना है, अब play store काम करने लग जाएगा, चली मैं करके दिखा देता हूँ, so friends, अभी मैं play store में, अभी just यही कि, screen recorder को मैंने background से हटाया, और background से हटा के यहाँ से भी हटाया, और इसको मैंने play store में, अब मैं by tech pro अपडेट करने के लिए माग रहा था, अपडेट नहीं हो रहा था, उसमें कुछ प्रावलम आ रही थी, अब देखिए, मैं by tech pro को अपड लाइट का दिखा रहा था, तो यह download कर सकते हो, आप, अब download में click कर देंगे, तो download अब नहीं होगा, ठीक है न, आप screen recorder फिर से मैंने चालू कर दिया है, जब screen recorder बंद होगा, आप बाहर हो जाओगे, तभी यह काम करेगा, तरवाई यह काम नहीं करेगा, फिर से काम नहीं कर लेगा, तो थैंक्यू चैनल विजिट करने के लिए, चैनल परना है, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देगा,